नमस्कार मित्रों, मैं प्रतीक आप सबका स्वागत करता हूं Guest iin London. दोस्तों, जैसा कि कल हमने बात की थी बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन वाले वीडियो में, लगभग उसी प्रकार की ये फिल्म है और मैं आज ज़्यादा कुछ इस फिल्म के बारे में बोल नहीं पाऊँगा। सच में मैं माफ़ी चाहता हूँ आप सबसे, क्योंकि मॉम फिल्म मैंने जब से देखी है ना, अभी तक अभी तक मैं उस फिल्म से उभर नहीं पाया हूँ। इस प्रकार से अंदर से झकझोर दिया है उस फिल्म ने मुझे। चलिए एक एक करके बात करते हैं। अजय देवगन जी की सुपरहिट फिल्म अतिथि तुम कब जाओगे के जो डायरेक्टर थे अश्विनी धीर जी, उन्होंने ही इस Guest iin London को भी डायरेक्ट किया है। और बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि जिस प्रकार की पहली फिल्म थी उस प्रकार की ये फिल्म बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि उन्होंने कोशिश बहुत की है ऑडियंस को खुश करने की, लेकिन वीक स्टोरी की वजह से वो कहीं पर भी ऑडियंस को खुश नहीं कर पा रहे हैं। मतलब देखिए, फिल्म शुरू होती है तो फर्स्ट हाफ तक तो ठीक ठाक चलती है फिल्म, ज़्यादा हम बोर भी नहीं होते और कुछ ऐसे कुछ ज़्यादा हंसी भी नहीं आती हमें। और जो इतने सारे फार्टिंग के ऊपर जोक्स उन्होंने डाले हैं ना, वो सच में देख देख कर घिन आ रही थी मुझे। सच कहूँ तो फार्टिंग वाले जोक्स बिल्कुल पसंद ही नहीं है किसी भी कॉमेडी फिल्म में, और वो भी इतने ज़्यादा ओवरडोज दे दिया हो किसी फिल्म में तो सच में इरिटेट करते हैं वो, और क्या कहूँ मैं। लेकिन चलिए, फिर भी फर्स्ट हाफ तक तो वॉचेबल है फिल्म, हम देख पा रहे थे। लेकिन जैसे ही सेकंड हाफ चालू होता है, उसके बाद के जो 30-35 मिनट है ना, वो लगभग मुझे ऐसा लग रहा था कि दो घंटे की फिल्म उनको पूरी करनी है, इसलिए वो 30-35 मिनट उसमें डाले थे। मतलब देखिए, अतिथि तुम कब जाओगे ये फिल्म की जो थीम थी कि एक मेहमान उनके घर आते हैं, शुरुआत में वो उनको इरिटेटिंग लगते हैं मेहमान, वो बुजुर्ग, लेकिन बाद में उनको धीरे धीरे पता चलता है कि भाई एक बुजुर्ग के घर में क्या कीमत होती है, वो जो संस्कार देते हैं उन संस्कारों की क्या कीमत होती है। ये मूल उस फिल्म की स्टोरी है, बेस है, ये मेन उस स्क्रिप्ट है। लेकिन इस फिल्म में उन्होंने यहीं पर गलती कर दी। मतलब देखिए, जब परेश रावल जी उनकी वाइफ के साथ कार्तिक आर्यन के घर जाते हैं, कार्तिक आर्यन इसमें अजय देवगन जी की जगह दिख रहे हैं और उनकी वाइफ की जगह दिख रही है कीर्ति खरबंदा, तो इन दोनों के यहाँ पर परेश रावल जी जब गेस्ट बनकर जाते हैं तो वहाँ पर जब फर्स्ट हाफ में शुरुआत के तीस मिनट है, वहीं पर उनको ये अंदर से फील हो जाता है कि भाई नहीं, मेहमान ये हमारे लिए ज़रूरी है और इनको हमें यहाँ पर रोकना है। तो वो खुद मेहमान को वहाँ पर रोकना चाहते हैं, लेकिन बाद में पता नहीं अपने आप से फिर उनको ऐसा लगने लगता है कि यार नहीं, मेहमान अभी यहाँ नहीं रुकने चाहिए। मतलब यार स्टोरी में कहीं पर भी तालमेल नहीं है, जो फ्लो होना चाहिए स्टोरी का, जो मतलब एकदम से उनको ऐसा लगता है कि नहीं मेहमानों को यहाँ हमें रोकना है हमारे फ़ायदे के लिए, फिर अचानक से उनको ऐसा लगने लगता है कि नहीं यार ये हमें इरिटेट कर रहे हैं, फिर अचानक से उनको अच्छा लगने लगता है, फिर अचानक से वो इरिटेट होने लगते हैं। मतलब यार स्टोरी का जो स्क्रीन प्ले है, फ्लो है, वो कहीं पर भी मेंटेन नहीं किया है डायरेक्टर ने। और इंटरवल के बाद जो 30-35 मिनट है वो किस लिए शूट किए हैं समझ में ही नहीं आया। बस दो घंटे की फिल्म को पूरी करनी थी, इसलिए बार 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 वही रिपीटेड जोक्स वहाँ पर डाले गए हैं।
और जो एंडिंग है फिल्म का वो तो चलो थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत नहीं, एंडिंग ज़रा अच्छा उन्होंने बढ़िया ढंग से हमारे सामने प्रेजेंट किया है। उस एक एंडिंग की वजह से चलो खुशी खुशी हम बाहर निकल पाते हैं कि चलो इतना सारा हमने सहन किया टॉर्चर, एंडिंग के पंद्रह मिनट में वो सब वसूल हो गया। सब तो नहीं वसूल हुआ, लेकिन थोड़ा बहुत एक फील गुड होकर हम थिएटर से बाहर निकल पाते हैं एक अच्छे एंडिंग की वजह से। दोस्तों, डायरेक्शन, स्टोरी, म्यूजिक हर जगह पर ये फिल्म मार खाती है, लेकिन एक ही जगह पर ये फिल्म अच्छी है, वो है एक्टिंग। परेश रावल जी, कार्तिक आर्यन, कृति खरबंदा और तन्वी आजमी, चारों ने ही चारों ने ही बहुत बढ़िया ढंग से अपना रोल निभाया। और संजय मिश्रा जो एक पाकिस्तानी के रोल में यहाँ पर इसमें दिख रहे हैं, बहुत सारा उनका मजाक भी उड़ाया गया है पाकिस्तान का यहाँ पर। तो कुल मिलाकर हर एक एक्टर ने अपने बहुत पूरी तरह से जोर लगा दिया है हमें हंसाने के लिए, लेकिन बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि यार वीक स्क्रिप्ट होने की वजह से, डायरेक्शन ढंग का नहीं होने होने की वजह से, स्क्रीन प्ले भी इतना वीक है, कहाँ पर वो क्या दिखाना चाह रहे हैं। चलो एक्टर तो जो उनको बताया जा रहा है वो केवल एक्ट करके दिखा रहे हैं, उन्होंने तो अपनी तरफ से पूरी जी जान लगा दी, लेकिन स्टोरी में कहीं तालमेल ही नहीं है। डायरेक्टर हमें क्या दिखाना चाह रही है हम उन्हें ही समझ में नहीं आ रहा है। तो इस वजह से स्टोरी देखने में कहीं पर भी हमारा मन नहीं लगता है, हम एक निराश होकर के थिएटर से बाहर निकलते हैं। तो स्टोरी के बारे में जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों, शुरुआत के फर्स्ट हाफ तक तो फिल्म ठीक ठाक चलती है, लेकिन सेकंड हाफ के बाद फिर अचानक से पूरे स्टोरी का फ्लो बिगड़ जाता है। ये खुद कंफ्यूज है कि भाई गेस्ट के साथ हमें प्यार से रहना है, वो हमें एक अच्छे मेहमान लग रहे हैं या बुरे मेहमान लग रहे हैं, हमें इनको निकालना है या रखना है। पूरे फिल्म फिल्म के आखिर तक ये इसी कन्फ्यूजन में रहते हैं। फिर आखिर के पंद्रह मिनट में थोड़ा बहुत अजय देवगन जी का जो कैमियो है और वो कैमियो वगैरह जो पंद्रह मिनट आखिर के वो ज़रा ठीक मुझे लगे, बाकी तो पूरी फिल्म वही की वही रिपीट है पहले फिल्म की, वही सारी चीज़ें बार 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 वही जोक्स हमें सुनने को मिल रहे हैं, कुछ भी नया हमें इस फिल्म में देखने को नहीं मिल रहा है। दोस्तों, इस फिल्म को मैं रेटिंग दूंगा two out of five stars की। मैं कार्तिक आर्यन को बहुत पसंद करता हूँ, परेश रावल जी मेरे फेवरेट है, कीर्ति खरबंदा भी इस मूवी में बहुत ही बढ़िया लग रही है, वो बहुत ही हॉट लग रही है इस फिल्म में, सच कहना चाहूँगा। इतने बढ़िया स्टार कास्ट होते हुए भी जब इतना कम स्टार देने पड़ते हैं तो सच में बहुत दुख होता है, लेकिन क्या करें, मूवी में इतना इरिटेट ही किया गया है हमें, पता नहीं किस वजह से ऐसा किया उन्होंने। इतने बढ़िया एक्टर्स थे आपके पास, बहुत अच्छी फिल्म आप बना सकते थे। चलिए, जब बन गई है ख़राब तो आप क्या कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप में से किसी ने ये फिल्म देखी है तो आपको ये फिल्म कैसी लगी मुझे आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए, और मेरा रिव्यू आपको कैसा लगा वो भी आप मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।